नमस्कार। एक्चुअली आप कैसे जानेंगे एक अच्छा पत्नी है, यानी मेरा पत्नी एक अच्छा है, यानी अच्छा पत्नी का स्वभाव किस तरह होना चाहिए। एक्चुअली अच्छा पत्नी का पांच गुण होना चाहिए। वो क्या-क्या गुण है मैं इस वीडियो में आप लोग को पूरे विस्तार के साथ बताने वाला हूँ। जिस आदमी का उसका पत्नी का ये पांच गुण है, उसका पत्नी बहुत सुंदर और बहुत अच्छा है, उसका घर स्वर्ग जैसे है। वो पांच गुण है। नंबर एक पे मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, आपका पत्नी आपका बात मानता हो, कोई भी आप बात बोलते हो वो पालन करता हो, नंबर एक पे। नंबर दो पे है, पत्नी कहीं भी जाता है आपसे बोलकर जाना चाहिए, यानी आपको बताता हो, कहीं भी जाता है या किसी से फोन करता है तो आपको बताता है, ये नंबर दो था। नंबर तीन पे है, पत्नी हमेशा पति का सेवा करना चाहिए। सेवा किस तरह? जैसे पति आता है उसको तुरंत पानी देना है, टाइम टाइम से खाना तैयार करके पति को खिलाएं, और जब पति का कपड़े वगैरह धो के प्रेस करके पति को दें पहनने के लिए, और उसके बाद रात को सोते टाइम पति का पैर दबाए। इस तरह बोलते हैं सेवा। इस तरह जब पत्नी पति से सेवा करता है, एक्चुअली ये सेवा होता है। पत्नी पति से एक्चुअली इस तरह सेवा करना चाहिए। नंबर चार पे बताना चाहूँगा, पत्नी हमेशा घर में पूजा पाठ करना चाहिए, या मुस्लिम हो तो अल्लाह का इबादत करें, क्रिश्चियन हो तो अपना गॉड को हमेशा पूजा पाठ करें, भगवान को हमेशा पूजा पाठ करें। ये नंबर चार गुण होना चाहिए पत्नी के पास। नंबर पाँच पे बताना चाहूँगा, पत्नी हमेशा बड़े को आदर और सम्मान करें, जैसे सास ससुर हो गया, कोई भी बुजुर्ग हो गया, उनको सम्मान करें और आदर करें, उसको प्रणाम भी करें, ऐसे सम्मान देना चाहिए। पत्नी का ये पांच गुण होना चाहिए। ये पांच गुण जिस पत्नियां में है वो स्त्री, वो पत्नी बहुत अच्छा है और बहुत सुंदर है। जिस घर में वो पत्नी जाएगा वो घर रौनक आ जाएगा, वो घर स्वर्ग जैसे लगेगा। Thank you. मैं you be happy always.